हेलो दोस्तों, मैं Arvind Maurya स्वागत करता हूँ यूट्यूब चैनल Rasayan Classes में। आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे liquid jet ejector and steam jet ejector के बारे में कि liquid ejector and steam ejector क्या होता है, ये कैसे वर्क करता है, ये किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है, इनकी Construction क्या होती है, इनमें vacuum कैसे क्रिएट होता है, इन सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि इससे पहले मैं एक vacuum pump पे वीडियो बना चुका हूं जिसमें आपको बताया था कि vacuum pump क्या होता है, कैसे वर्क करता है एंड vacuum क्या होता है, vacuum क्रिएट करने के मेथड्स कौन कौन से हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में बता चुका हूं उसमें। तो यदि आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दे रहा हूं, वहां से आप वीडियो देख लीजिएगा। अब इस वीडियो में डिस्कस करेंगे लिक्विड ejector और steam ejector के बारे में। तो इसको डिस्कस करने से पहले मैं आपको ejector का थोड़ा सा ओवरव्यू दे दूं कि ejector क्या होता है। तो देखिएगा, ejector एक इक्विपमेंट है जिसमें vacuum क्रिएट किया जाता है, जिससे vacuum क्रिएट किया, किया जाता है। और ejector का यदि क्लासिफिकेशन करें तो ejector मेनली टू टाइप्स के होते हैं। एक लिक्विड ejector होता है यानी कि Liquid jet ejector, और एक steam jet ejector होता है। तो इस वीडियो में हम इन दोनों के बारे में डिस्कस करेंगे, liquid ejector and steam ejector दोनों के बारे में डिस्कस करेंगे। तो इसलिए वीडियो थोड़ी लंबी होगी, तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, आपको एक एक चीज़ बिल्कुल अच्छे से समझ में आएगी। अब ये बात कर लेते हैं कि इस ejector का यूज कहाँ किया जाता है और क्यों किया जाता है। तो पहले ही आपको बता दिए हम कि ejector का जो यूज होता है वो इस vacuum क्रिएट करने के लिए किया जाता है। तो इसका जो यूज होता है वो Chemical industries, pharmaceutical industries, petrochemical industries, food industry, ऐसी बहुत सी इंडस्ट्रीज होती हैं जहां पे vacuum क्रिएट करने के लिए ejector का यूज किया जाता है। एंड ये vacuum क्रिएट क्यों किया जाता है, तो ये जो vacuum क्रिएट किया जाता है वो इस इन इंडस्ट्रीज में वेरियस ऑपरेशंस होते हैं, जैसे आपका vacuum डिस्टिलेशन होता है, फिल्ट्रेशन होता है, ड्राइंग होता है, डिगेसिंग होता है, या किसी लिक्विड को सक करना है तो उस पर्पस के लिए vacuum क्रिएट किया जाता है। तो और vacuum क्रिएट करने के लिए क्या यूज करते हैं, ejector यूज करते हैं या तो vacuum pump. तो vacuum pump के बारे में तो मैं आपको पहले बता चुका हूँ, यहाँ पे ejector के बारे में आपको बताएंगे। तो ejector में भी आपका या तो Liquid jet ejector use किया जाता है या तो steam jet ejector किया, यूज किया जाता है। वो डिपेंड करता है कि क्या कितना आपको vacuum चाहिए, वो उसका प्रोसीजर अलग होता है, सिलेक्शन प्रोसेस क्राइटेरिया, उसमें मैं एक अलग वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो कहीं कहीं पे आपका Liquid jet ejector use किया जाता है, कहीं कहीं पे steam jet ejector use किया जाता है, या कहीं कहीं पे क्या किया जाता है, liquid jet ejector and steam jet ejector का combined system use किया जाता है। तो ये जो आप डायग्राम देख रहे हैं ये liquid jet ejector and steam jet ejector का combined system है। इसमें steam ejector और लिक्विड ejector दोनों को एक ही एक ही फिगर में आपको बताएंगे, और combined system ऐसा ही होता है, दोनों एक ही में कनेक्ट रहते हैं, steam ejector और लिक्विड ejector दोनों, ठीक है। तो आज हम देखेंगे ये कैसे वर्क करता है, इसमें vacuum कैसे क्रिएट होता है। तो पहले मैं आपको इस डायग्राम में जो, जो आप फिगर देख रहे हैं इसका एक एक पार्ट्स के बारे में बता दे रहे हैं, उसके बाद सबकी वर्किंग बताएंगे एक एक करके, ठीक है। तो अभी देखिए इसमें आप ये देख रहे हैं ये एक ejector है, ठीक है, ये ejector है, ये steam ejector है, एक लिक्विड ejector है। देखिए एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा, ये जो ejector होता है ये इनकी जो Construction होती है, चाहे कोई भी steam ejector हो या Liquid jet ejector हो, इनकी Construction सेम ही होती है। बस इसमें मैटर क्या करता है कि इसमें जो मोटी फ्लूइड यूज किया जाता है, उसमें मोटी फ्लूइड में यदि आप लिक्विड यूज कर रहे हैं तो Liquid jet ejector हो गया, यदि स्टीम यूज कर रहे हैं तो steam jet ejector हो गया, ठीक है। यही इतना डिफरेंस रहता है इसमें।
तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे एक Liquid jet ejector है, एक steam jet ejector है, ठीक है। और क्या है देखिए यहाँ पे एक पॉट है, इस पॉट में लिक्विड फिलअप रहता है, ठीक है। इसमें क्या रहता है, लिक्विड भरा हुआ रहता है। और यहाँ पे एक पंप है, एक एचई है जो कि इस लिक्विड का टेम्परेचर डाउन करने का काम करता है। वो अभी हम आपको बताएंगे कि यहाँ पे एचई क्यों लगाया जाता है या कहीं कहीं पे कूलिंग टावर यूज कर लिया जाता है, उसका क्या पर्पज होता है, वो सारी चीज़ें हम आपको वीडियो में आगे चल के बताएंगे। अभी एक एक पार्ट देख लीजिए, ठीक है। तो ये, ये क्या है, एचई है और ये कैच पॉट है जहाँ से vacuum सप्लाई करते हैं प्लांट में, ठीक है। ये चीज़ें आपका क्लियर हो गया। और यहाँ पे देखिए ये जो steam ejector है इसके ऊपर देखिए यहाँ पे एक एनआरबी या एक्सबी लगा रहता है, उसका क्या पर्पज होता है वो भी हम आपको आगे चल के बताएंगे। ये यानी कि ये सक्शन है, ये सारी चीज़ें हम आपको बताएंगे। इससे पहले हम पहले ये देखते हैं कि इसमें जो मेन पार्ट है जो vacuum क्रिएट करता है वो कौन क्रिएट करता है। पहले देखिए इसमें जो ejector है यही vacuum क्रिएट करता है। कैसे क्रिएट करता है उसके लिए हम आपको यहाँ पे एक फिगर बनाए हुए हैं। इसके अंदर की Construction कैसी होती है वो यहाँ पे आप देखेंगे, कैसे वर्क करता है वो चीज़ें यहाँ पे समझेंगे, ठीक है। तो ये, ये आपका बाहरी Construction है, मतलब ऊपर से आपको ऐसा ejector दिखता है, ये ऐसा ejector दिखता है, लेकिन अंदर से इसकी Construction ऐसे होती है। वो चीज़ हम पहले आपको ये समझना होगा कि ये vacuum इसमें क्रिएट कैसे हो रहा है, उसके बाद ये सिस्टम आपको हम समझाएंगे तो आपको सारी चीज़ें क्लियर होती जाएंगी। तो उसके, उसके लिए पहले आपको ये समझना होगा। और इस, इसकी वर्किंग समझने से पहले आपको दो इक्वेशन समझने होंगे। एक आपको Equation of Continuity समझना होगा और एक बर्नौली थ्योरम समझना होगा, Bernoulli Equation समझना होगा, वो क्या कहता है, ठीक है। तो पहले हम समझ लेते हैं कि Equation of Continuity क्या कहता है। पहले नंबर पर हम देख लेते हैं Equation of Continuity, continuity. अब देखिए Equation of Continuity जो होता है ये मास कंजर्वेशन पे बेस होता है। ये किस पे बेस्ड होता है? मास कंजर्वेशन पे, कंजर्वेशन, ये मास कंजर्वेशन पे बेस्ड होता है, ठीक है। अब Equation of Continuity क्या कहता है कि ये कहता है कि किसी ऐसे पाइप जिसका एक सिरा का एरिया ज्यादा हो, दूसरे सिरा का एरिया कम हो, जैसे हम बना के दे देते हैं आपको, फिगर बना देते हैं, ऐसे आपको फिगर बना दे रहे हैं। मान लीजिए कोई पाइप है जिसका जो एक सिरा का जो एरिया है वो ज़्यादा है, दूसरे सिरा का जो एरिया है वो कम है। ऐसे पाइप में यदि कोई आइडियल फ्लूइड, आइडियल फ्लूइड से यहाँ पे जो रिलेशन होता है वो इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड का, की बात करता है Equation of Continuity, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा, ये जो आपको Equation of Continuity हम आप बता रहे हैं या तो बर्नौली थ्योरम अभी आपको बताएंगे, तो उसमें मैं बहुत डीप में नहीं जाऊंगा, आपको उतना ही बताऊंगा जितना इसको समझने के लिए आवश्यकता है। तो ज़्यादा डीप में नहीं जाऊंगा, मेन मेन चीज़ आपको मैं बता रहा हूँ, ओवरव्यू आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो Equation of Continuity क्या कहता है कि यदि कोई ऐसी पाइप है जिसका एक सिरा का एरिया ज़्यादा है, दूसरे सिरा का एरिया कम है, ऐसे पाइप में कोई इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड है यदि फ्लो हो रहा है तो उसका रेट ऑफ फ्लो जो होगा वो क्या होगा, कांस्टेंट होगा। उसका रेट ऑफ फ्लो क्या होगा, वो कांस्टेंट होगा। तो रेट ऑफ फ्लो क्या होता है पहले ये समझ लेते हैं। तो देखिए रेट ऑफ फ्लो का मतलब क्या है कि किसी यूनिट टाइम में कितना वॉल्यूम फ्लो हो गया उसको रेट ऑफ फ्लो कहते हैं। जैसे मान लीजिए किसी एक सेकेंड या एक मिनट में कितना मीटर क्यूब लिक्विड फ्लो हो गया उसको हम क्या बोलेंगे, रेट ऑफ फ्लो बोलेंगे।
तो ये क्या कहता है Equation of Continuity, जैसे मान लीजिए पाइप है, इस पाइप का जो ये वाला सिरे का जो एरिया है उसको हम मान लेते हैं ए वन एरिया है, ठीक है, और इसका जो ये वाला इसका जो एरिया है दूसरे सिरे का वो हम ए टू मान लेते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या कहेगा कि इस पहले सिरे में जितने रेट से कोई लिक्विड फ्लो करेगा, जिस जो रेट ऑफ फ्लो होगा उतने ही रेट ऑफ फ्लो से यहाँ पे निकलेगा, बस उसमें चेंजेस क्या होते हैं तो उसके लिए आपको इसका मैं एक आपका इक्वेशन लिख देता हूँ, डेरिवेशन करूँगा तो बहुत लंबा जाएगा। यहाँ पे आपको इक्वेशन याद होगा कंटिन्यूटी का, ए वन we one बराबर होता है ए टू we to, ठीक है, ए वन we one बराबर ए टू we to होता है। मतलब कहने का मतलब क्या है, यहाँ एरिया वन में कोई लिक्विड कुछ किसी रेट से फ्लो कर रहा है, तो मान लीजिए we one rate से फ्लो कर रहा है कोई लिक्विड, ठीक है, उसकी वेलोसिटी we one है और जो आउट हो रही है उसकी जो वेलोसिटी है we to है। मतलब क्या है कि यहाँ पे देखिए इसका मेन कंक्लूजन जो इस Equation of Continuity का निकलता है वो यही निकलता है कि यदि एरिया ज़्यादा है तो वेलोसिटी कम होगी और एरिया कम है तो वेलोसिटी ज़्यादा होगी, क्योंकि मास तो कंजर्व है। यदि यहाँ पे एक मिनट में टेन मीटर क्यूब पाँच मीटर क्यूब वाटर इनलेट हो गया तो ये यहाँ पे एक ही मिनट में उतना लिक्विड निकलना है उसको, बस उसमें डिफरेंस क्या होगा कि उसकी वेलोसिटी अलग हो जाएगी, क्योंकि यहाँ कम वेलोसिटी से घुस रही थी, एरिया ज़्यादा था, यहाँ पे कम एरिया है, तो जितना तो घुस गया उतना उसको निकलना पड़ेगा उतने ही मिनट में, यूनिट टाइम में जितना घुसा यूनिट टाइम में उतना उसे निकलना है, बस चेंज क्या होगा उसके वेलोसिटी में उसके चेंज आएगा। तो जैसे यहाँ पे ये इक्वेशन यही कहता है ए वन we one बराबर ए टू we to, मतलब जहाँ पे एरिया कम था तो वेलोसिटी कम यहाँ पे कम था, लेकिन यहाँ पे एरिया क्या हुआ ज़्यादा हुआ, सॉरी यहाँ पे एरिया ज़्यादा था तो वेलोसिटी कम था, यहाँ पे एरिया कम हुआ तो वेलोसिटी ज़्यादा था। यहाँ से आपको निकल के आता है, फाइनली क्या निकल के आता है कि जहाँ पे एरिया, एरिया यदि कम है तो वेलोसिटी क्या होगी, ज़्यादा होगी, और एरिया ज़्यादा है तो वेलोसिटी कम होगी, ठीक है। ये चीज़ आपको यहाँ पे याद, याद रखना है, ठीक है। Equation of Continuity से आपको क्या मिला कि यदि एरिया कम है तो वेलोसिटी ज़्यादा और एरिया ज़्यादा तो वेलोसिटी कम। अब ये चीज़ आप याद रखिएगा, वो चीज़ यहाँ पे काम आएगा, अभी आपको इसका वर्किंग समझाएंगे तो आपको समझ में आएगा। अब दूसरा क्या आपको समझना है, बर्नौली थ्योरम समझना है। दूसरा क्या समझना है, बर्नौली थ्योरम समझना है। इसको मिटा दे। बर्नौली इक्वेशन जो होता है ये क्या है कि एनर्जी कंजर्वेशन पे बेस्ड है, ठीक है। ये एनर्जी कंजर्वेशन पे बेस्ड है। आप चीज, एक चीज याद रखिएगा कि जो, अ, कंटिन्यूटी इक्वेशन था वो मास कंजर्वेशन पे बेस्ड था, और जो बर्नौली इक्वेशन था, जो बर्नौली इक्वेशन है ये एनर्जी कंजर्वेशन पे बेस्ड है। तो इस चीज़ में आप कभी कंफ्यूज मत होइएगा और इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, एक एग्जाम में भी आता है, मतलब पीएसयू एग्जाम वगैरह में भी ये आ जाता है, ठीक है। तो अब देखते हैं Bernoulli Equation. Bernoulli Equation को देखते हैं। Bernoulli Equation में क्या होता है, देखिए इसका जो इक्वेशन होता है इसमें क्या होता है, pressure energy and, uh, काइनेटिक एनर्जी यानी कि half rho V square and plus potential energy rho g H का जो योग होता है इन तीनों का, वो क्या होता है, कांस्टेंट होता है, कांस्टेंट होता है। इन तीनों का जो योग होता है वो कांस्टेंट होता है Bernoulli Equation के अकॉर्डिंग, ठीक है। इसके बहुत सारे एजम्पशंस वगैरह होते हैं, डेरिवेशन भी होता है, वो चीज़ हम अभी इसमें नहीं डिस्कस कर रहे हैं। इसमें जो यहाँ पर हमें समझने के लिए आवश्यकता है उसी चीज़ को हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो इसमें क्या कह रहा है ये कि pressure energy and kinetic energy and potential energy का जो योग होता है वो कांस्टेंट होता है। यानी कि किसी भी केस में क्या है कि इसकी जो एनर्जी है सारी, जो प्रेशर एनर्जी है, काइनेटिक एनर्जी है, पोटेंशियल एनर्जी है, ये एनर्जी जो है कंजर्व है, मतलब एक ये चेंज नहीं, इनका केवल रूप चेंज होगा, फॉर्म चेंज होगा। जैसे मान लीजिए कोई चीज़ किसी हाइट पर रखी हुई है, ठीक है, और वो अभी रखी हुई है, तो यानी कि उसकी स्टैटिक एनर्जी ज़्यादा, यानी कि पोटेंशियल एनर्जी ज़्यादा है, लेकिन उसको अगर ऊपर से हम गिरा दें तो क्या होगा कि ऊपर से गिरते हुए आ रही है, तो जैसे जैसे गिर रही है वैसे वैसे क्या हो रहा है, उसका स्पीड बढ़ रहा है, यानी कि उसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ रही है और पोटेंशियल एनर्जी यानी कि स्थिति ऊर्जा उसकी घट रही है क्योंकि उसकी स्पीड बढ़ रही है। तो इसका कहने का मतलब क्या है, इसमें होता क्या कि एक चीज़ घटेगा तो एक चीज़ बढ़ेगा, या एक चीज़ बढ़ेगा एक चीज़ घटेगा, मतलब तीनों का जो योग होना चाहिए वो कांस्टेंट आना चाहिए, इसके Bernoulli Equation के कहने का मतलब है, ठीक है। तो इसको अगर हम इस केस में देखें, ejector के केस में देखें, तो जैसे मान लीजिए ejector क्या है कि हॉरिजॉन्टल के रूप में हॉरिजॉन्टल है, ठीक है, तो यहाँ पे कोई फ्लूइड इन कर रहा है, आउट हो रहा है, तो इन दो इनलेट और आउटलेट का जो है क्या है कि दोनों की हाइट सेम है। और कोई मान लीजिए इसमें वाटर, हम water ejector के रूप में अगर देखें तो जैसे वाटर इन कर रहा है तो उसकी डेंसिटी जो इनलेट पे है आउटलेट पे डेंसिटी सेम रहेगी, दोनों पे ग्रेविटी सेम लगेगी, तो इसको हम नेगलेक्ट कर लेते हैं इस केस में, ठीक है। अब क्या देखते हैं कि यहाँ पे दो चीज बचा आपका, pressure energy and kinetic energy, ठीक है। तो यहाँ से हमें देखिए क्या मिलता है कि अब इन दोनों का जो योग होना चाहिए वो कांस्टेंट होना चाहिए, या तो एक चीज़ आप घटाएंगे तो एक चीज़ आपको बढ़ाना पड़ेगा, या एक चीज़ बढ़ाएंगे तो दूसरी घटाना पड़ेगा। तो देखिए हमें जो यहाँ पे काम की जो चीज़ें हैं वहाँ पे इससे यही मिलती है कि Bernoulli Equation से यही मिलता है कि यदि हम प्रेशर बढ़ाएंगे किसी चीज़ पे तो उसकी जो वेलोसिटी होगी वो घटेगी, यानी कि क्या है कि प्रेशर हम बढ़ाएंगे तो उसकी वेलोसिटी घटेगी, और यदि वेलोसिटी बढ़ाएंगे तो उसकी प्रेशर घटेगी वहाँ पे, ठीक है। यदि वेलोसिटी बढ़ाएंगे तो प्रेशर घटेगा। तो यहाँ से हमें फाइनली जो मिल के मिल, यहाँ से जो फाइनली हमें मिलता है वो यही मिलता है कि जो प्रेशर होता है वो वेलोसिटी के इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, यानी कि यदि कहीं पे वेलोसिटी ज़्यादा है तो वहाँ पे प्रेशर कम होगा, ठीक है। इसको समझने के लिए आपको सबसे अच्छा एग्जांपल मैं आपको बता दूं तो रेलवे स्टेशन पे आप देख लीजिए, जब आप कहीं ट्रैवल करने जाते हैं तो आपके घर वाले बोले होंगे कि जो प्लेटफॉर्म है उससे ज़्यादा नज़दीक मत आना, नहीं तो ट्रेन खींच लेगी। वो एक्चुअली में ट्रेन नहीं खींचती है, होता क्या है Bernoulli Equation का वहाँ पे फंडा काम करता है कि इसके अकॉर्डिंग जहाँ पे प्रेशर ज़्यादा रहता है, यानी इसके अकॉर्डिंग जहाँ पे वेलोसिटी ज़्यादा रहती है, वेलोसिटी ज़्यादा रहेगी तो प्रेशर क्या होगा, कम हो जाएगा। तो वहाँ पे यही होता है कि जैसे मान लीजिए, इसको समझने के लिए देखते हैं, इसको समझते हैं, इसको देखिएगा, इसको समझते हैं। जैसे मान लीजिए कोई रेलवे ट्रैक है, कोई रेलवे ट्रैक है, ठीक है, कोई रेलवे ट्रैक है, यहाँ पे कोई ट्रेन आ रही है, यहाँ पे कोई ट्रेन आ रही है, मान लीजिए कोई ट्रेन है, ठीक है, तो जब तक ट्रेन नहीं आई है तब तक क्या है कि यहाँ पे जो एयर है, यहाँ पे जो एयर प्रेजेंट है रेलवे ट्रैक के उस साइड, इस साइड, यहाँ पे ट्रैक पे जो भी है, तो वहाँ पे एयर क्या है, उसकी प्रेशर जो है वो सेम है, ठीक है। लेकिन जब जब बहुत ज़्यादा स्पीड से ट्रेन तो आपका आ ही रहा है, ठीक है, तो उसका जो वेलोसिटी ज़्यादा है ट्रेन का, ठीक है, उसका स्पीड ज़्यादा है, तो यहाँ पे जो एयर प्रेजेंट रहता है इस ट्रैक पे, उस एयर को बहुत तेज़ी से वो क्या करता है, आगे की ओर ठेल देता है, ठीक है। तो उससे होता क्या है कि इसके बाहर में तो प्रेशर है, तो अचानक से यहाँ का प्रेशर आपका कम हो गया, तो क्या है कि प्रेशर डिफरेंस के कारण बाहर की वस्तुएं अंदर की ओर खींचती हैं, ठीक है। वही होता है कि जहाँ पे यहाँ पे क्या हो गया, वेलोसिटी ज़्यादा हो गया तो प्रेशर क्या हो गया यहाँ पे, इस यहाँ पे इस जगह पे कम हो गया, ठीक है। वेलोसिटी ज़्यादा हुआ तो प्रेशर कम हुआ, इसलिए बाहर की चीज़ें यहाँ पे खींचती हैं। यही फंडा आपका काम करता है। कोई जो प्लेन उड़ती है, प्लेन लिफ्ट होती है, वहाँ पे भी Bernoulli Equation वर्क करता है कि वहाँ पे भी क्या होता है कि प्रेशर वेलोसिटी ज़्यादा रहती है तो प्रेशर वहाँ पे कम होता है, ठीक है। अब इसको समझने के लिए आपको एक और एग्जांपल दें, सबसे अच्छा चीज़ आपको हम लाइव एग्जांपल दिखा देते हैं कि जहाँ पे वेलोसिटी ज़्यादा होगी वहाँ पे प्रेशर कम होगा, वो कैसे होगा वो चीज़ देखिए। जैसे मान लीजिए हम इस कागज़ के टुकड़े को ले लिए, दो कागज़ ले लिए, ठीक है। अब ये नॉर्मल कंडीशन में क्या है कि दोनों दूर दूर हैं, ठीक है, कि क्योंकि इनके आजू बाजू बीच में हर जगह क्या है कि प्रेशर सेम है, लेकिन इसके बीच में यदि हम फूकेंगे तो होगा क्या कि यहाँ की प्रेशर, यहाँ पे वेलोसिटी क्या होगी, ज़्यादा हो जाएगी, कि यहाँ पे जो एयर है उसकी वेलोसिटी ज़्यादा होगी क्योंकि एयर स्पीड से बाहर की ओर निकलेगा। तो जब यहाँ से बाहर निकलेगा ये दोनों कागज़ आपस में चिपक जाएंगे। वो देखिए कैसे होता है, देखिए अभी देखिए, अब ये दोनों कागज़ दूर दूर हैं, ठीक है, अब इसमें हम फूक रहे हैं, दोनों क्या हो रहे हैं, सट रहे हैं, इनको दूर जाना चाहिए लेकिन दोनों आपस में नज़दीक नज़दीक आ रहे हैं। तो ऐसा क्यों हो रहा है कि क्योंकि इसके बीच में क्या हो रही है, वेलोसिटी ज़्यादा हो रही है तो प्रेशर इनके बीच में कम हो जा रहा है, इसलिए दोनों आपस में नज़दीक आ रहे हैं। इनको दूर जाना चाहिए ना, लेकिन क्या हो रहा है, वेलोसिटी ज़्यादा हो रहा है तो प्रेशर कम हो जा रहा है इनके बीच में। यहाँ पे बर्नौली थ्योरम वर्क कर रहा है, इसलिए यहाँ पे दोनों कागज आपस में सट जा रहे हैं। तो यहाँ से आप समझ गए होंगे कि बर्नौली थ्योरम क्या है, कि इससे क्या हमें मिला कि जहाँ पे वेलोसिटी ज़्यादा होगा वहाँ पे प्रेशर कम होगा, ठीक है, इतना क्लियर है। अब इस ejector की वर्किंग को देखते हैं। मेन आपका टॉपिक ये है कि ejector कैसे वर्क करता है, अब ये चीज देखते हैं, ठीक है। अब देखिए, अब इसमें इसके पार्ट्स हम बता दें आपको। देखिए यहाँ पे एक नोजल लगा हुआ होता है, ठीक है, और इस इस सेक्शन को हम बोलते हैं कि सक्शन चैम्बर बोलते हैं। इस पूरे एरिया को क्या बोलते हैं, सक्शन चैम्बर बोलते हैं, ठीक है।
इसके आगे क्या होता है, एक कन्वर्जिंग सेक्शन होता है, एक थ्रोट होता है और एक डाइवर्जिंग सेक्शन होता है। नॉर्मली ये वेंचुरी आप समझ लीजिए, ठीक है, जो कि क्या होता है इस सक्शन चैम्बर से कनेक्ट रहता है, ठीक है। अब इसमें देखिए क्या रहता है, इसमें कोई मोटी फ्लूइड जब इंटर करता है, जैसे यहाँ पे अभी हम आप स्टीम मान के चलिए या लिक्विड मान के चलिए, यानी कि वाटर मान के चलिए, ठीक है। तो पहले आपको वाटर बता देते हैं, वाटर समझ के चलिए इसको, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, मान लीजिए कोई वाटर को हम इनलेट किए हैं। अब वाटर एक चीज ध्यान रखिएगा, जो water ejector वगैरह होता है वहाँ उसका जो प्रेशर होता है तीन चार के जी पाँच के जी तक का रहता है, ठीक है। तो हाई प्रेशर से क्या हुआ कि वाटर इनलेट किया इसमें, ठीक है। जब वाटर इसमें इन किया, यानी कि कोई लिक्विड इसमें इन किया, इसमें इन कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एरिया क्या है, यहाँ पे ज्यादा है, यहाँ पे एरिया ज्यादा। अब यहाँ पे कंटिन्यूटी इक्वेशन आप याद रखिएगा, ठीक है। अब जैसे जैसे ये आगे बढ़ रहा है वैसे वैसे क्या हो रही है, एरिया कम हो रही है, ठीक है। अब एरिया कम हो रही है तो कंटिन्यूटी इक्वेशन क्या कहता है कि जैसे जैसे एरिया कम होगा वैसे वैसे क्या होगी, उसकी वेलोसिटी बढ़ेगी। इसके देखिए अब एक चीज आप याद ध्यान रखिएगा, यहाँ पे आपको समझने वाली चीज है कि जब तक ये लिक्विड नोजल से बाहर नहीं निकला है तब तक तो इसके अंदर प्रेशर रहेगा, जैस जब तक बाहर नहीं निकल रहा उसके उससे पहले इसमें प्रेशर बिल्डअप हो रहे हैं, लेकिन जब बाहर निकला है तो वेलोसिटी है उसकी, ठीक है। आप चीजें भूल जाते हैं, जैसे मान लीजिए कोई गाड़ी धुलवा धुलवाने जाता है, गाड़ी वॉशिंग करवाने जाता है, तो वहां पे बोलता है ज्यादा प्रेशर करके धुलना, तो वो प्रेशर नहीं होता एक्चुअली में, वो पाइप के अंदर प्रेशर है, लेकिन जब वो लिक्विड बाहर निकल रहा है तो प्रेशर नहीं, उसका फ्लो रेट है, उसकी वेलोसिटी है, ठीक है। तो इसके अंदर तो इसकी जैसे जैसे एरिया कम हो रही प्रेशर बढ़ रहा है यहाँ पे, ठीक है। लेकिन जब ये बाहर निकल रहा है तो इसका जो वेलोसिटी है बहुत ज्यादा बढ़ रही है, ठीक है। क्योंकि क्या हुआ, पहले क्या आपका मान लीजिए तीन चार केजी का प्रेशर का आ रहा था, और इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी क्या होता है, Equation of Continuity आपका क्या कहती है कि मास आपका तो कंजर्व रहने वाला है, और वो क्या है कि उसमें फ्लो रेट क्या क्या है, कांस्टेंट है, यानी कि जितना लिक्विड इसमें इंटर कर लिया उतना तो उसको बाहर निकलना ही है, बस उसमें चेंज क्या होगा, वेलोसिटी उसकी चेंज होगी। तो जब इसमें इंटर किया तो यहाँ पे तो उसका प्रेशर कम था, लेकिन जैसे जैसे गया गया उसके अंदर का प्रेशर बढ़ रहा है अभी, ठीक है। लेकिन अब बाहर निकल रहा है तो क्या हो रहा है, उसका वेलोसिटी बढ़ रही है, उसकी वेलोसिटी बढ़ रही है। तो अब यहाँ पे देखिए क्या है कि यहाँ पे वेलोसिटी बढ़ रही है, तो अब यहाँ पे अब बर्नौली थ्योरम वर्क करेगा। अभी तक आपका कौन सा वर्क कर रहा था, कंटिन्यूटी इक्वेशन कर रहा था, इसको इसकी वेलोसिटी बढ़ाने में कौन सा इक्वेशन वर्क किया, वो कंटिन्यूटी इक्वेशन वर्क किया। लेकिन अब जब वेलोसिटी से अब बाहर निकल रहा है तो इसके बाद कौन सा वर्क करेगा, बर्नौली थ्योरम वर्क करेगा। बर्नौली थ्योरम क्या कहता है कि जहां पे वेलोसिटी ज्यादा वहां पे प्रेशर कम। अब यहाँ पे वेलोसिटी ज्यादा है तो इस एरिया में, इस एरिया में क्या होगा, प्रेशर कम हो जाएगा। पहले तो यहाँ पे प्रेशर नॉर्मल था, लेकिन जैसे बहुत ज्यादा वेलोसिटी से कोई फ्लूइड इसमें इंटर किया तो यहाँ पे क्या हुआ कि यहाँ पे प्रेशर कम होया, यानी कि नेगेटिव प्रेशर जनरेट होने लगा। यही आपका सक्शन होता है, यहीं से आपका सक्शन स्टार्ट होता है, क्योंकि यहाँ पे बहुत तेज से, बहुत स्पीड से, बहुत स्पीड से यहाँ से नोजल से लिक्विड निकलता है, तो यहाँ पे सक्शन क्रिएट होता है, जिसको हम vacuum बोलते हैं, ठीक है। तो ये आपका सक्शन लाइन है, ठीक है, ये सक्शन लाइन है, यहाँ से कोई चीज सक होती है। अब देखिए अब यहाँ से वेलोसिटी ज़्यादा हुआ, यहाँ पे सक्शन क्रिएट हो गया। अब जो, अब जिस पर्पज के लिए आप इसको यूज किए हैं vacuum ejector को, ठीक है, जिस पर्पज के लिए, जैसे मान लीजिए आप डिस्टिलेशन में यूज कर रहे हैं या डिगेसिंग वगैरह में यूज कर रहे हैं, तो <clears throat> अगर डिस्टिलेशन में कर रहे हैं तो डिस्टिलेशन के कंडेंसर में इसका क्या है कि ये कैचपॉट में गया, कैचपॉट से फिर अगर कंडेंसर में जा रहा है तो कंडेंसर में से क्या होगा कि कुछ गैसेस को, कुछ नॉन कंडेंसेबल गैसेस, कुछ कंडेंसेबल गैसेस को क्या करेगा, vacuum सक करके लाएगा, ठीक है, सक करके लाएगा। अब ये सक करके इसमें लाएगा, यहाँ पे लाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे लाएगा तो क्या होगा, अब इधर से लिक्विड आ रहा है या कोई आपका स्टीम आ रही है मान लीजिए, ठीक है, तो यहाँ से अब ये जो इधर इधर से गैसेस आ रही है दोनों क्या होंगे, इस कन्वर्जिंग सेक्शन में, इस कन्वर्जिंग सेक्शन को मिक्सिंग सेक्शन भी कहा जाता है। यहाँ पे क्या होंगे, ये अच्छे तरह से मिक्स होती हैं, ठीक है, यहाँ पे क्या होती है, अच्छे तरह से मिक्स होती हैं। अब यहाँ पे देखिए फिर एरिया इसका कम हो रहा है, ऐसे ऐसे एरिया इसका कम हो रहा है, तो इसके अंदर फिर यहाँ पे प्रेशर बिल्डअप हल्का होता है। उसके बाद यहाँ पे देखिए, मतलब ये बहुत ज़्यादा लंबा नहीं होता, इसका बहुत कम एरिया होता है, अचानक से इसका फिर से प्रेशर बिल्डअप होगा और फिर थ्रोट रहेगा। थ्रोट यानी कि थ्रोट ऐसा एरिया होता है जिसका जो आ, मतलब <clears throat> ये एरिया बिल्कुल नॉर्मल होती है, मतलब नहीं इसको बोल सकते हैं आप स्क्वायर के रूप में होता है, ठीक है, मतलब यहाँ पे वेलोसिटी उसकी बिल्कुल इक्वल आ जाती है, ठीक है। उसके बाद यहाँ से अचानक से एक्सपेंड होता है, वो अचानक से क्या होता है, इस डाइवर्जिंग सेक्शन में आता है, ये डाइवर्जिंग सेक्शन है, यहाँ पे अचानक से एक्सपेंड होता है, जो यहाँ से जो गैसेज आ रही है वो भी कुछ कंडेंसेबल होती हैं तो कंडेंस हो जाती है यहाँ पे, ठीक है, क्यों, और उसका वेलोसिटी भी क्या होता है, कम हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे वेलोसिटी बढ़ी थी, फिर यहाँ पे प्रेशर उसको हम बिल्डअप किए, फिर यहाँ पे क्या किए, उसकी वेलोसिटी जो लिक्विड इधर से आ रहा था फ्लूइड, उसकी वेलोसिटी कम कर दी है, क्योंकि इसको यहाँ पे, अब इसको ये चीज़ आप इसको यहाँ से समझ सकते हैं, यहाँ पे लिक्विड आ रहा है, अब इसको समझाएंगे आपको वर्किंग इसकी। मेन चीज़ आपको यहाँ पे क्या समझना था कि vacuum समझना था कि vacuum कैसे क्रिएट हो रहा है। तो vacuum यही फंडा है कि यहाँ से कोई मोटी फ्लूइड इनलेट किया और इस यहाँ पे जब निकल रहा तो हाई वेलोसिटी से निकल रहा क्योंकि कंटिन्यूटी इक्वेशन यहाँ पे वर्क कर रही है। अब जब वहाँ पे वेलोसिटी ज़्यादा है तो वहाँ पे क्या हो रहा है कि प्रेशर कम हो रहा है, यानी कि सक्शन जनरेट हो रहा है, तो यहाँ से सक हो रहे हैं, जो यहाँ से सक्शन हो रहा है यानी कि vacuum क्रिएट हो रहा है, ठीक है। उसके बाद आपका कन्वर्जिंग सेक्शन में मिक्स होता है, फिर डाइवर्जिंग सेक्शन से वो डिस्चार्ज हो जाता है, ठीक है। तो इतना आप समझ लिए कि vacuum कैसे क्रिएट होता है। अब इस यहाँ पे देखते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या रहता है, इस पॉट में लिक्विड भरा रहता है। अब इस पॉट से ये पंप क्या करता है, इस लिक्विड को सक करता है। अब सक करके क्या करता है, इस एच के थ्रू इस ये जो आपका है ये ejector है, इसी को आप समझ लीजिए, इसको यहाँ पे रख दिए, ऐसे वर्टिकली रख दिए, ठीक है। जहाँ से ये, ये जो ये जो लिक्विड सक कर रहा है, यानी कि वाटर इसमें मान लीजिए फिलअप है, तो ये वाटर यहाँ से पंप से निकल रहा है और ये पंप से निकल के यहाँ पे ये, ये जो चीज़ है ना, ये नोजल, यहाँ पे आपका नोजल लगा रहेगा, ठीक है। इस नोजल में क्या हो रहा है, इनलेट हो रहा है, ठीक है, इस नोजल में इनलेट हो रहा है। और जब नोजल से इनलेट हो रहा है तो फिर यहाँ पे क्या हो रहा है, vacuum आपका क्रिएट हो रहा है, आपका एक सक्शन चैम्बर आप मान लीजिए इसको, ठीक है। यहाँ से आपका vacuum क्रिएट हो रहा है और यहाँ से फिर ये लिक्विड इधर चले आ रहा है। अब यहाँ पे जो vacuum क्रिएट हो रहा है तो अब देखिए क्या हुआ, अब इस पंप को आप चालू किया, यहाँ से लिक्विड आया मोटी फ्लूइड, यहाँ से नोजल से निकला, यहाँ पे vacuum क्रिएट हुआ। अब vacuum क्रिएट हुआ तो vacuum का ये क्या है, सक्शन बन गया, ये ये सक्शन बन गया। अब ये सक्शन यहाँ से होते हुए इधर से सक्शन vacuum एक कैच पॉट में आएगा। अब इसके बाद देखिए दूसरा स्टेज इसमें क्या है, क्योंकि आपको एक कंबाइंड बता रहे हैं तो यहाँ पे एक steam ejector लगा हुआ है। अब ये steam ejector क्या है, सेम यही चीज़ है। अब यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे लिक्विड आ रहा था, इसमें स्टीम जा रहा है, इसमें क्या आ रहा है, स्टीम फ्लो करा रहा है इसके नोजल में। अब इसके नोजल में स्टीम फ्लो हो रहा है, तो अब ये स्टीम क्या आ रहा है, यहाँ से फ्लो हो रहा है, तो फिर यहाँ पे हाई वेलोसिटी से जाएगा तो ये, ये आपका सक्शन चैम्बर में ये भी vacuum क्रिएट करेगा। यहाँ पे भी vacuum क्रिएट हुआ, यहाँ पे भी vacuum क्रिएट हुआ। अब ये दोनों vacuum क्या होंगे, इस लाइन से, इस सक्शन लाइन से इस कैच पॉट में आएंगे। अब इस सक्शन लाइन में देखिए आपका एक एनआरवी या एक्ससीवी लगा रहता है, ये सेफ्टी पर्पज से लगाया जाता है कि कहीं अचानक से आपका कहीं पावर फेल हो गया है, पंप बंद हो गया, कोई और केस हुआ, ठीक है, तो उस केस में क्या हो कि एक एनआरवी ऑटोमेटिक बंद हो जाए, ठीक है, तो ये सेफ्टी पर्पज से लगाया जाता है, ठीक है, vacuum रिलीज ना होता कि, ठीक है, इस चक्कर से इसको लगाया जाता है यहाँ पे एनआरवी, ठीक है। तो यहाँ से सक्शन आपका क्रिएट हुआ है, वो आपका कैच पॉट में आया, कैच पॉट से आप प्लांट में दे रहे हैं, प्लांट में चाहे डिस्टिलेशन में दें आप, मतलब जिस पर्पस के लिए यूज करना आपको वहां से आप कीजिए, ठीक है। तो इस तरह से इसमें vacuum क्रिएट होता है। अब इसको एक चीज़ आप यहाँ, यहाँ पे समझ लीजिए, ये जो आपका पॉट होता है, यदि आपका steam ejector है, तो यदि steam ejector रहेगा तो इस पॉट वगैरह की, इस पंप वगैरह की कुछ जरूरत नहीं है, ओनली आपका स्टीम लगेगा। तो उसमें जनरली स्टीम को सिंगल स्टेज में नहीं यूज करते हैं, उसको मल्टी स्टेज में करते हैं। इससे आगे वाली वीडियो हम मल्टी स्टेज ejector के बारे में बताएंगे, steam ejector के बारे में बताएंगे, मल्टी स्टेज के बारे में, ठीक है। उसमें आपको steam ejector अच्छे से समझ में आएगा। तो अगर आप तो यहाँ से आप समझ लें steam ejector, और यदि आपको water ejector समझना है तो इस steam ejector को आप यहाँ से हटा दीजिए, ये जो सक्शन है या इसको आप हटा दीजिए, सक्शन यही आप डायरेक्ट मान लीजिए यही सक्शन है, ठीक है, क्योंकि ये सक्शन चैम्बर है, तो उसके लिए आपका ये पूरा सिस्टम लगाना पड़ेगा। यहाँ पे लिक्विड फिलअप करना पड़ेगा, पंप लगाना पड़ेगा, पंप से क्या होगा, ये, ये लिक्विड यहाँ से इस नोजल में जाएगा, ठीक है। अब इसके लिए बीच में देखिए हम एक एच यूज किए हैं। अब एच यूज करने का क्या कारण है, ये जो वाटर है इसके वाटर के टेम्परेचर को डाउन रखना बहुत जरूरी है, क्योंकि आप यहाँ पे एक चीज आप ध्यान रखिएगा, आइडियल लॉ आप जानते होंगे, पीवी बराबर एनआरटी, पीवी बराबर एनआरटी। यहाँ से आपको क्या मिलता है कि जो प्रेशर होता है टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, यानी कि किसी चीज़ का प्रेशर बढ़ाएंगे तो टेम्परेचर भी बढ़ेगा, या तो किसी चीज़ का टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो प्रेशर बढ़ेगा। तो यदि इस लिक्विड का टेम्परेचर बढ़ेगा तो प्रेशर भी बढ़ेगा, यानी कि पॉजिटिव प्रेशर बढ़ेगा। और हमें यहाँ क्या नेगेटिव प्रेशर क्रिएट करना है, यानी कि vacuum क्रिएट करना है। तो यदि लिक्विड का प्रेशर बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा तो प्रेशर आपका घटेगा, मतलब vacuum घटेगा, प्रेशर बढ़ेगा तो, ठीक है। इसलिए इस टेम्प-, इसके टेम्परेचर को मेंटेन रखने के लिए यहाँ पे हीट एक्सचेंजर का यूज करते हैं। अभी इस हीट एक्सचेंजर में क्या है कि देखिए एक साइड से कूलिंग टावर का वाटर इनलेट कर रहा है, एक इधर से आउट हो रहा है, तो जिससे क्या हो रहा है ये वाला लिक्विड यहाँ से ठंडा होता जा रहा है। ये सिस्टम आपका अलग हो सकता है, कहीं कहीं पे ऐसा किया जाता है कि एच का यूज कर ना करके ये जो आप ये पॉट देख रहे हैं, इस पॉट को ही एक मतलब स्पेशली डिजाइन किया जाता है कूलिंग टावर, ठीक है, जो कि ejector के लिए ही डिजाइन किया जाता है। वहाँ पे बहुत सारे ejector लगाए जाते हैं एक ही कूलिंग टावर में, तो जिससे क्या होता है कूलिंग टावर का एक अलग पंप रहेगा जिससे उसका सर्कुलेशन होता रहेगा और पानी ठंडा रहेगा, वो पानी ejector में यूज होता है, डायरेक्टली यूज होता है, वहाँ पे एच यूज नहीं करते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आपका सिंगल लगाना है तो उसके लिए आपको एच लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो इसके, इस केस में यहाँ पे अच्छी लगाते हैं ताकि यह वाटर ठंडा रहे और यहाँ से सक करता है पंप, पंप सक करके इस ejector में क्या करता है, नोजल से इनलेट करता है। नोजल से क्या होता है, हाई प्रेशर में, इस नोजल से क्या होता है, हाई प्रेशर, यानी कि अंदर तो हाई प्रेशर रहेगा लेकिन बाहर निकलेगा तो वेलोसिटी बढ़ती है, यानी कि वेलोसिटी हाई वेलोसिटी से यहाँ से निकलता है। तो इस vacuum चैम्बर में क्या होता है, vacuum क्रिएट होता है। ये vacuum आपका कैच पॉट में आता है, कैच पॉट से आपका जो भी आपको जहाँ पे यूज करना है, vacuum डिस्टिलेशन में यूज करना है, ड्राइंग में यूज करना है, डिगेसिंग यानी कि फ्लशिंग में यूज करना है, वहाँ पे आप यूज करते हैं, ठीक है। तो I hope आप समझ गए होंगे कि liquid ejector and steam ejector कैसे वर्क करता है। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसके हम, जिसमें हम डिस्कस करेंगे मल्टी स्टेज ejector के बारे में।